Hello everyone, welcome to our YouTube channel keep it simple. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Airtel के बारे में। वहाँ पर एक न्यूज़ आ रही है कि Google एक बहुत मेजर इन्वेस्टमेंट करने का प्लान कर रहा है Airtel में। इसके अलावा Airtel बोर्ड आज मीटिंग कर रहा है अपनी Fundraising ऑप्शंस को डिस्कस करने के लिए, जो कि शायद ये 5G और 4G के लिए यूज करने वाले हैं। तो चलो डिस्कस करते हैं डिटेल में कि क्या हो रहा है Airtel में और आगे इसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले अगर हम कंपनी का ओवरव्यू लें तो ये टेलीकम्युनिकेशन में है, इनके मेन ऑपरेशन इंडिया और श्रीलंका में है। हालाँकि ये कुछ अफ्रीकन कंट्रीज में भी अपनी प्रेजेंस रखते हैं, बट मेनली ये इंडिया और श्रीलंका में ऑपरेट करते हैं। मार्केट कैपिटलाइजेशन इसका तीन लाख सत्ताईस हजार करोड़ है, जो कि इसको बनाता है thirteenth largest company in India. और अगर इसका Shareholding पैटर्न देखें तो 55.86% प्रमोटर के पास है, 18% के आसपास फॉरेन इंस्टीट्यूट्स के पास है, 21% के आसपास डोमेस्टिक इंस्टीट्यूट्स और म्यूचुअल फंड के पास है, और बाकी का हिस्सा जो 5% के आसपास है जो कि रिटेल इन्वेस्टर के पास है। कोई मेजर सिग्निफिकेंट चेंज नहीं देखा गया है इनकी Shareholding में लास्ट थ्री मंथ्स में, तो कंसिस्टेंट ही दिख रही है। और अगर हम फाइनेंशियल्स की बात करें तो अगर आप इनकम देखोगे तो ग्रेजुअली बढ़ रही है। लास्ट ईयर इस क्वार्टर में 24,419 करोड़ थी और उसके बाद लगातार ये 25 से छब्बीस हजार करोड़ के बीच में रही, और इस, इस लास्ट क्वार्टर में जो कि जून 2021 में एंड हुआ है उसमें सत्ताईस हजार तिरसठ करोड़ की इन्होंने नेट इनकम जनरेट करी। हालाँकि प्रॉफिट इनका काफी इनकंसिस्टेंट है, क्योंकि आपने सुना होगा कि इनके ऊपर एजीआर का की वजह से डेट बढ़ गया है और उसकी वजह से लास्ट ईयर इनको प्रोविजनिंग करनी पड़ी, तो इनको हैवी लॉस लेना पड़ा और उसके बाद भी इनका प्रॉफिट इनकंसिस्टेंट रहा है और लास्ट क्वार्टर में 1436 करोड़ का कंपनी ने प्रॉफिट कमाया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब अगर हम बात करें latest न्यूज की कि कंपनी में क्या चल रहा है, तो कम आज Airtel बोर्ड की मीटिंग है आज, यानी कि संडे 29 अगस्त को, जिसमें कि ये Fundraising ऑप्शंस डिस्कस कर रहे हैं कि भाई जो इनको पैसा इकट्ठा करना है वो इक्विटी के थ्रू करें या डेट के थ्रू करें या कोई कॉम्बिनेशन लाएँ जो कि इक्विटी और डेट मिलाकर ये Fundraising करें। तो इससे पहले कि आप ये जाने कि Fundraising कर रहे हैं, तो लास्ट नंबर्स जो इन्होंने जून में रिलीज किए थे इनके ऊपर एक लाख साठ हजार करोड़ का कर्जा ऑलरेडी है, जो कि मेनली एजीआर की वजह से है। तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि इतना कर्जा है और ये अगर और डेट लेते हैं तो ऐसा क्यों करना चाह रहे हैं। तो I think यार डेट लेना इनके लिए इतना अच्छा ऑप्शन नहीं होगा, तो मे बी ये इक्विटी सेल करने की भी ऑप्शन को देखें। बट पैसा ये क्यों इकट्ठा करना चाह रहे हैं? क्योंकि ये एक तो Indian market is gearing up for 5G, तो ये उसके लिए इनके पास अगर पैसा होगा तो इनको कॉम्पीट करने में आसानी होगी, तो एक तो वो इनका रीजन है। दूसरा, ये अपनी 4G capacity को लगातार बढ़ा रहे हैं और एनालिस्ट ये मानते हैं कि ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि ये वोडाफोन के जो कस्टमर लूज हो रहे हैं वो जियो और Airtel के पास जा रहे हैं। तो Airtel अपनी कैपेसिटी को इंक्रीज करना चाहता है ताकि वो एडिशनल कस्टमर जो वोडाफोन से हट के आ रहे हैं उनको अच्छे से मैनेज कर पाए। तो ये इनका पर्पस है। तो इस बीच में एक अच्छी न्यूज आ रही है जो कि अभी कंफर्म नहीं की है ना ही Google ने ना Airtel ने, बट एक न्यूज आ रही है कि Google एक बहुत मेजर इन्वेस्टमेंट प्लान कर रहा है Airtel में। तो जानेंगे इसके बारे में। तो सबसे पहले Google ने लास्ट ईयर जियो में तैंतीस हजार सात सौ सैंतीस करोड़ इन्वेस्ट किया था, जो कि बहुत बड़ा अमाउंट है। ये जियो में सात पॉइंट सात थ्री परसेंट का हिस्सा ओन करते हैं। और आपने देखा होगा कि जब Google ने और फेसबुक ने ला, लास्ट ईयर जियो में इन्वेस्ट किया था तो उसका शेयर कैसे भागा था, जो एक टाइम पे 800 से 1000 रुपए के बीच में होता था वो 2400 रुपए तक के लेवल को टच किया। तो हो सकता है कि जब ये Google की इन्वेस्टमेंट अगर Airtel में आती है तो वो इसके लिए भी काफी पॉजिटिव हो और इसके शेयर प्राइस को काफी पॉजिटिवली इंपैक्ट करे। तो इसके अलावा आ, जो Google कर रहा है वो एक सब्सटेंशियल इन्वेस्टमेंट होगा, ऐसा नहीं कि छोटा मोटा होगा, वो बहुत ही सब्सटेंशियल इन्वेस्टमेंट की उम्मीद की जा रही है और वो एडवांस स्टेज में डिस्कशन चल रही है, जो कि लास्ट वन ईयर से सुनने में आ रहा है कि Airtel और Google आपस में बात कर रहे हैं। तो ये अगर इन्वेस्टमेंट आती है तो Airtel की बैलेंस शीट डेफिनेटली बहुत स्ट्रांग होगी। और इसके अलावा Google जो कि इनोवेशन किंग है, इनोवेशन कैपेबिलिटी उनकी बहुत ही ज़बरदस्त है और उनकी डेटा एनालिटिक्स बहुत सॉलिड है, तो उससे उम्मीद की जा रही है कि वो Airtel भी उनके एक्सपीरियंस से अपना फ़ायदा उठाएगा। आपने देखा होगा कि Google अपने डेटा को बेचकर कितना पैसा कमाता है, तो उनका डेटा मोनेटाइजेशन किसी भी और कंपनी से बहुत बढ़िया है। तो उम्मीद की जा रही है कि वो Airtel को भी हेल्प करेगा अपना डेटा मोनेटाइज करने में और उससे प्रॉफिट कमाने में। तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ लग रही है Airtel के लिए। हालाँकि एनालिस्ट का ये मानना है कि Google डेफिनेटली थोड़ा सा कंसर्न्ड है, वो एक स्ट्रॉन्ग रीजन ढूंढ रहा है Airtel में इन्वेस्ट करने के लिए, क्योंकि Airtel के ऊपर भारी डेट है और अगर कल को कुछ गलत जाता है, हालाँकि जो भी Google और Airtel का क्लॉज होगा वो लिमिटेड लाइबिलिटी का होगा, बट Google अपनी रेपुटेशन बचाने के लिए हो सकता है कि उनको काफी ज्यादा इसमें स्पेंड करना पड़े Airtel अगर कोई प्रॉब्लम में आता है, तो इसलिए वो काफी टाइम ले रहे हैं इस डिसीजन को लेने में। बट सुनने में आ रहा है कि बहुत ही एडवांस स्टेज में है और अगर ये अनाउंसमेंट होती है तो Airtel के लिए गेम चेंजर हो सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो अब अगर हम डिस्कस करें कि भाई ये सब तो डेवलपमेंट है, इसका शेयर प्राइस पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, तो इससे पहले कि हम ये देखें कि शेयर प्राइस पे क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है, यहाँ पर कुछ डेटा पॉइंट्स हैं। एक तो जो एजीआर का इनके ऊपर लगातार प्रॉब्लम या रिस्क मंडरा रहा था Airtel के ऊपर, वो थोड़ा सा एटलीस्ट सेटल हो गया है कि they know कि हाँ उनको पे करना है। दस साल का उनको टाइम दिया है, हर साल रफली दस परसेंट के आसपास उन्हें मार्च थर्टी वन तक पे करना है, तो दे हैव टाइम. तो ये एक अच्छी चीज है जो कि एक बहुत ही ज्यादा वॉलेटिलिटी रख रही थी कि देना होगा नहीं देना होगा क्या होगा, बट एटलीस्ट लाइक चीजें क्लियर हैं। दूसरा देखा जाए तो भारती Airtel ने अभी 38.1 लाख वायरलेस सब्सक्राइबर ऐड किए हैं, जो कि इनके टोटल नंबर को लेकर जाता है 35.2 करोड़ सब्सक्राइबर। इनसे ज्यादा सिर्फ जियो के सब्सक्राइबर हैं जो कि 43.6 करोड़ हैं, और इट्स अमेजिंग टू बिलीव कि जियो आज से छह साल पहले एग्जिस्ट ही नहीं करता था और आज ये इतने कॉम्प्लिकेटेड एरिया में सबसे ज्यादा कस्टमर लेकर बैठे हैं। That's so amazing. But यहाँ पे जो वोडाफोन है वो बेचारा अपने सर्वाइवल के लिए लड़ रहा है और वो हर महीने अपने कस्टमर लूज कर रहा है जो कि Airtel और जियो के पास जा रहे हैं। लेकिन आज भी वोडाफोन के पास 27.3 करोड़ कस्टमर्स हैं और उम्मीद है कि ये और कम होंगे और जिसका कि फायदा Airtel और जियो को होगा। इसके अलावा अगर देखा जाए कि Airtel के लिए क्या अच्छी बात हो सकती है कि वोडाफोन आइडिया इस टाइम सर्वाइवल के लिए लड़ रहा है, तो वो गवर्नमेंट इंटरवेंशन लग रहा है कि गवर्नमेंट कुछ ना कुछ करेगी एटलीस्ट, क्योंकि उससे बैंक्स इंपैक्ट हो रहे हैं तो गवर्नमेंट शायद कुछ करे, तो Airtel will be the indirect beneficiary, क्योंकि अगर वो कुछ भी वोडाफोन के लिए किया जाएगा, अगर एजीआर में उनको कोई रिलैक्सेशन देता है देते हैं या कोई पैकेज लाते हैं उनके लिए, तो Airtel भी भाई सेम प्रॉब्लम झेल रहा है, तो उनको भी सपोर्ट किया जाएगा। ऐसा नहीं कर सकते कि भाई सिर्फ वोडाफोन को करें, तो ये इनडायरेक्ट बेनिफिशियरी होगा। अगर कुछ भी आता है, ये बिना उसके भी सरवाइव कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं, बट वो अगर आता है तो काइंड ऑफ सोने पे सुहागा होगा इनके लिए। तो ये ये कुछ डेटा पॉइंट्स हैं जो कि बताते हैं कि आगे ग्रोथ अच्छी लगती है। और अगर हम बात करें अब इसके शेयर प्राइस की, तो जो ब्रोकरेज हाउसेज हैं वो काफी पॉजिटिव हैं। Jefferies ने इसके ऊपर 685 का टारगेट दिया है, जो अभी के करंट प्राइस से रफली नब्बे रुपए ऊपर है, और ICICI DIrect तो सात सौ बीस रुपए का प्राइस दे रहा है। और Ticker Tape ने के एनालिस्ट ने जब एनालिसिस और प्रेडिक्ट किया कि भाई इसका शेयर प्राइस कहाँ तक जा सकता है, तो 97 परसेंट, हालाँकि 30 एनालिस्ट थे जिन्होंने इस डेटा को डेटा से इसका फोरकास्ट किया, उसमें से 97 परसेंट इसमें बाई की रेटिंग देते हैं और वो बोलते हैं कि 703 रुपए तो इसका एवरेज प्राइस होना चाहिए और अगर ये बढ़ने पे आया तो आठ सौ छियालीस रुपए तक भी जा सकता है। और मिनिमम प्राइस भी जो वो देख रहे हैं उनके एनालिस्ट वो 605 है, जो कि करंट प्राइस से ऊपर है। तो इन इन सबको देखकर लगता है कि Airtel का शेयर प्राइस ऊपर ही जाना चाहिए। और इसके अलावा अगर Google की इन्वेस्टमेंट आती है और जैसे जैसे वो वोडाफोन का शेयर लेते हैं, 5G में अपना इन्वेस्ट करते हैं, तो आगे और भी पोटेंशियल है उनके पास ग्रोथ का। तो अब अगर आप मेरी ओपिनियन के बारे में पूछें तो मेरी ओपिनियन यही होगी कि कंपनी कहीं जाने वाली तो है नहीं और दो प्लेयर रहेंगे। वोडाफोन भी अगर सरवाइव करता है तो अच्छी बात है, लेकिन एटलीस्ट जियो और Airtel रहेंगे और Airtel स्ट्रॉन्ग कंपनी है और इस टाइप की अगर इनको इन्वेस्टमेंट आती है तो और भी फायदा करेगी। तो मुझे ऐसा लगता है कि पर्सनली अगर इस शेयर को रखना चाहिए डेफिनेटली पोर्टफोलियो में और जब भी ये नीचे गिरे तो उसको बाय करना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए। तो ये मेरी ओपिनियन है, बट अगेन लाइक ऑलवेज मैं एक डिस्क्लेमर दूँगा कि भाई अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो और फर्दर रिसर्च कीजिए, आप कंफर्टेबल हुई है और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात करके ही कोई डिसीजन लीजिए। That's it for today and thanks a lot for watching the video. And अगर आप मेरे चैनल को पसंद कर रहे हैं, मेरे वीडियोस को पसंद कर रहे हैं, तो please subscribe it and see you soon. Have a great day. God bless you all.